हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है psc wallah channel पे। मैं दीपक कुमार सिंह आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज आपके लिए है एक बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन और खुशखबरी भी मान सकते हैं आप। जी हाँ, क्या होता है कि जब भी हम किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो सबसे जरूरी होता है कि कोई डेडिकेटेड test series मिल जाए, जहां पे आपको उस test series में आपके क्वेश्चन जो हैं कुछ सेक्शनल टेस्ट हो जाएं और कुछ टेस्ट आपके सब्जेक्ट वाइज हो जाएं, मतलब आपके पूरे कंप्लीट फुल लेंथ हो जाए। इसी कमी को दूरा कर, दूरी, मतलब इसी कमी को दूर करने, ठीक है, हम लेकर आए हैं आपके लिए यूपीपीएससी की test series. लेकिन सबसे खास बात यह है कि आखिर इसमें रोचक क्या है बच्चों? रोचक यह है कि ये फ्री है। जी हाँ, मैं आपको जा रहा हूं बताने यूपीपीएससी test series के बारे में, जो कि test series में आपको बिल्कुल फ्री मिल रहा है। ये ऑल इंडिया यूपीपीएससी प्रीलिम्स की test series है। इसमें देखिए आखिर क्या-क्या है। इसमें टोटल आपको हमारी तरफ से प्रोवाइड किए जाएंगे करीब 12 टेस्ट, ठीक है, 12 टेस्ट आपको दिए जाएंगे, जिसमें 6 सब्जेक्ट वाइज हैं, 3 फुल लेंथ हैं, 2 सी सेट हैं और एक यूपी स्पेशल है। मतलब अब कोई और कमी नहीं छोड़ेंगे हम लोग। दूसरी बात आप देखेंगे, all test to cover current affairs in month wise manner. अभी मैं आपको शेड्यूल बताऊंगा, उसमें आपको मिलेगा किस मंथ का आपको करंट अफेयर प्रिपेयर करना है और उसी करंट अफेयर को उसी मंथ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा specially designed UP special test to cover U Uttar Pradesh specific history, geography, economy, polity and current event, ठीक है। तो इसमें अगर आप देखेंगे तो इस यूपी स्पेशल टेस्ट में यूपी के हर एक सेक्शन से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जिसका जैसा वेटेज होता है वैसा ही लाइक जैसे आयोग पेपर बनाता है उसी आधार पे आपका पेपर तैयार किया जाएगा, ठीक है। डिटेल्ड सॉल्यूशन एंड आंसर की, अब आपको डिटेल सॉल्यूशन मिलेगा, आखिर उसका आंसर क्या होगा डिटेल में डिस्कशन होगा और साथ में आपको आंसर की मिलेगी। हर एक टेस्ट की टेस्ट के बाद में आपको अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है। अगली बात अगर आप देखेंगे तो कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट डिस्कशन है बाय the top faculties. जो हमारी टॉप फैकल्टीज हैं वो डिस्कस करेंगी। फॉर एग्जांपल मैं आपको हिस्ट्री के क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करके बताऊंगा। Test will contain questions on highly probable topics for UPPSC 2023। Uttar Pradesh 2023 के संबंधित जो टॉपिक हैं उनको, उनके ऊपर विशेष ध्यान दिया जाएगा कि क्या आ सकता है, अनुमान क्या है।
सूत्र क्या खबर देते हैं, ऐसी बात नहीं, फंसाना मत, ठीक है। जी हाँ, अनुमान लगाया जाएगा पिछले वर्षों को पेपर को देखते हुए कि अगले वर्ष क्या पूछा जा सकता है, उस पर ध्यान दिया जाएगा, ठीक है। Test will be conducted in both English and Hindi medium. Test आपको दोनों लैंग्वेज में मिलेंगे, इंग्लिश और हिंदी में, तो ये भी टेंशन आपकी चली गई। बैच फ्री है, मिलेगा कहां पे, आप रजिस्ट्रेशन कहां करेंगे, PW ऐप को डाउनलोड करें और जाकर रजिस्ट्रेशन करें, वहां पे आपको ये मिलेगा। आप देख लेते हैं शेड्यूल, test series का जो शेड्यूल है अगर आप देखेंगे तो सब स्टार्ट हो रहा है 12 मार्च से। सब्जेक्ट वाइज पहला टेस्ट है जिसमें आपको प्राचीन भारत और मध्यकालीन Bharat, ancient history, medieval history से क्वेश्चन आएगा और साथ में जनवरी और फरवरी का करंट अफेयर पूछा जाएगा। इसका जो सिलेबस है हिस्ट्री ऑफ इंडिया, ठीक है, और साथ में जनवरी फरवरी का करंट अफेयर। ये टेस्ट आपका 12 मार्च को होगा, तो देर क्यों कर रहे हैं, जल्दी से रजिस्टर करें क्योंकि मामला तो फ्री का ही है ना बाबू। जी हाँ, आगे देखेंगे सब्जेक्ट वाइज टेस्ट 19 मार्च को भी है, जिसमें मॉडर्न हिस्ट्री मार्च और अप्रैल 2022 का जो करंट अफेयर है, ठीक है, इसमें मॉडर्न हिस्ट्री जितना भी आपका है सिलेबस वो पूरा कंप्लीट आएगा। फिर सेक्शनल टेस्ट 4 है, ठीक है, याद रखेंगे, जो 26 मार्च 2023 को होगा। इसमें पॉलिटी और गवर्नेंस पूछा जाएगा, इसमें मई और जून का करंट होगा और ये पॉलिटी का पूरा सिलेबस है जो आपसे पूछा जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो आपका सिलेबस का पार्ट होगा वहां पे लिखा हुआ है। सब्जेक्ट वाइज टेस्ट में 2 अप्रैल 2023 को ज्योग्राफी और इन्वायरमेंट का होगा, जुलाई अगस्त का होगा टेस्ट, और इसमें ज्योग्राफी इन्वायरमेंट का कंप्लीट सिलेबस आपसे पूछा जाएगा और प्रीलिम्स के आधार पर क्वेश्चन बनाए जाएंगे, ठीक है। फिर अगला 9 अप्रैल को फिर सब्जेक्ट वाइज टेस्ट है जिसमें जनरल साइंस का एक पेपर होगा जो सितंबर और अक्टूबर 2022 का होगा, और यहां पे आप देख सकते हैं कि क्या-क्या बेनिफिट आपको मिलने वाला है। क्लियर है? हाँ। उसके अलावा यूपी स्पेशल और सेंसस के आधार पर, ठीक है, यूपी स्पेशल जो टेस्ट है आपका जिसमें इकोनॉमिक्स और एग्रीकल्चर पूछा जाएगा और साथ में नवंबर और दिसंबर का करंट अफेयर आएगा, ये 16 अप्रैल को टेस्ट होगा। इसमें आप देख सकते हैं economic and social development, sustainable development, ठीक है, पॉवर्टी इंक्लूजन, ये सारे मुद्दों पर आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। डिटेल सिलेबस वहां पे मेंशन है। क्लियर है? आगे देखेंगे बच्चों, फिर फुल लेंथ टेस्ट है जिसमें कंप्लीट आएगा, इसमें 20 अप्रैल को होगा, करंट अफेयर आएगा जनवरी फरवरी मार्च 2023 का, पूरा करंट अफेयर पूछा जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखेंगे बच्चों फुल लेंथ टेस्ट 23 अप्रैल को होगा, यूपी स्पेशल और सेंसस पर, जिसमें कंप्लीट करंट अफेयर भी एक बार आपको रिवीजन करके जाना है। कहने का मतलब जो आपका बैकलॉग है ना करंट का, वो भी साथ में मिक्स होता जा रहा है, आपको टेंशन नहीं लेना है, कई बार प्रैक्टिस होगी। ये सारी चीजें हम आपको यहां पर दे रहे हैं, ठीक है, और ये सारी चीजें अवेलेबल हो रही हैं। फिर आगे देखेंगे बच्चों तो फुल लेंथ टेस्ट है 30 अप्रैल को जीएस का, इसमें पूरा कंप्लीट करंट अफेयर और कंप्लीट जीएस आएगा। फिर फुल लेंथ टेस्ट है 30 अप्रैल को, ठीक है, आप देखेंगे इसी दिन सीसैट भी आपको देना है।
इस दिन आपको लगेगा 30 अप्रैल को कि भैया आपका सच में एग्जाम है, आप जीएस देंगे और सीसेट दोनों देंगे, पूरी प्रैक्टिस आपकी होगी और साथ में फुल लेंथ टेस्ट 7 मई को, फिर जीएस का और 7 मई को ही सीसेट का है। मतलब दो दो बार हम आपको आभास करा देंगे कि आप अपनी परीक्षा ही दे रहे हो और इस दो बार में जो गलतियां इसमें की हैं उस गलती को इसमें सुधारोगे और फिर जाकर एग्जाम में फोड़ डालोगे। याद रखना बच्चों, तैयारी कर लो कहीं से, सिलेक्शन होगा यहीं से। इस उम्मीद के साथ में, इस तैयारी के साथ में हम ये test series आपके लिए लेकर आ रहे हैं। 12 मार्च से 7 मई तक कंप्लीट रिवीजन, कंप्लीट टेस्ट आपको शेड्यूल यहां पे मिल गया है। PW ऐप पे जाकर रजिस्टर करना है, फीस कुछ भी नहीं है, तो क्यों कर रहे हैं देरी? ठीक है, आइए और करिए तैयारी हमारे साथ। हमारे वन शॉट वीडियो भी आपको मिल रहे हैं अग्निपंख के, जिसमें सभी टीचर्स हर एक टॉपिक को एक एक वीडियो में 3-4 घंटे की वीडियो में कंप्लीट कर रहे हैं। उस तरीके से आप वीडियो देखें, रिवीजन करें, FREE Test Series दें और अपनी तैयारी को और मजबूत करें और इस बार सफलता हासिल करके अपना नाम तो रोशन करें ही, साथ में PW का भी नाम रोशन करें। ठीक है, इसी उम्मीद के साथ हम सभी मिलते हैं, ठीक है, क्लास में। चलिए अब मिलेंगे वन शॉट वीडियो में। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।